मुसल्मानों के पवित्र महीने रमजान की शुरुवात हो गई और आज पहला रोजा है बीती शाम लोगों ने रमजान के चांद का दिदार किया और एक दूसरे को गले लगा कर इस पाक महीने की मुबारख बात दे चांद देखे जाने के बाद लोगों ने रमजान के महीने में अदा की जाने वाली नमाज पढ़ी रम्जान का वो महीना जिसके बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जन्नत के दर्वाजे खोल दिये जाते हैं जहन्नम के दर्वाजे बंद कर दिये जाते हैं और जमी से लेके अर्श तक खुशी का माहौल होता है हम उस माहौल में शामिल हो चुके हैं जन्नत का दर्वाज़ा खुला हुआ है, मुबारक हो, सब लोग ऐसे काम करें जो जन्नत में जाएं और ऐसे काम से बचें जो जहन्नम से बच सकें रमजान के महीने में मुसल्मान 30 दिन तक निर्जला वरत रखते हैं जिसे रोजा कहा जाता है सुभा पहले लोग सहरी करते हैं, सारा दिन रोजा रहने के बाद शाम के समय सूरज ढलने से पहले खजूर खाकर वृत तो उपते हैं, जिसे इफ्तार कहा जाता है इस पूरे महीने में बाजारों में खास रौनक देखने को मिलती है, जहां एक तरफ लोग अबतार के लिए फल खरीदते हैं, तो कई तरह के पकवान भी तैयार करते हैं वहीं सहरी के लिए भी खास तरह की फेनी सेवई की खरीदारी की जाती है तीस दिन के रोजे रखने के बाद चान देखने के बाद इद का त्योहार मनाए जाता है, फिलहाल तो इस पूरे महीने आपको बाजारों में रमजान की रौनक देखने को मिलेगी मुरादाबाद से भारत भूशन योशी और मनेर से मनोज कुमार सिंग के साथ बेरो रुपोर्ट गुड डीस टुडे